Dear students, आज का हमारा टॉपिक है the Purloined Letter by Edgar Allan Poe. Short story है। सबसे पहले हम इसके की फैक्ट्स देखेंगे, फिर थीम्स, कैरेक्टर्स और समरी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Title the purloined letter. Purloined का मतलब होता है स्टोलन। तो ये शॉर्ट स्टोरी क्वीन के एक लेटर के बारे में है। ऐसा लेटर जो गुम हो गया था, वो लेटर किसको और कैसे मिला, ये हम स्टोरी में पढ़ेंगे। राइटर हैं Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe American writer थे। 1809 में पैदा हुए और 1849 में इनकी डेथ होगी। बहुत छोटी सी एज में इनकी डेथ हो गई थी। ये अमेरिकन राइटर हैं, पोइट, ऑथर, एडिटर और लिटरेरी क्रिटिक हैं। पो ने बहुत सी शॉर्ट स्टोरीज लिखी और इन्हें डिटेक्टिव फिक्शन का इन्वेंटर भी माना जाता है। ये वर्क पब्लिश कब हुआ? The Purloined Letter was first published in December 1844 in the annual gift book publication The Gift, a Christmas and New Year's present for 1845। तो सबसे पहले ये दिसंबर 1844 में पब्लिश हुआ और पब्लिश कहाँ पे हुआ था? एनुअल गिफ्ट बुक में पब्लिश हुआ था, जिसका टाइटल था the gift, a Christmas and New Year's present for 1845। उसके बाद the short story was later included in the 1845 collection Tales by Edgar Allan Poe. 1845 में पो ने अपना एक शॉर्ट स्टोरीज का कलेक्शन पब्लिश करवाया था, जिसका टाइटल था Tales by Edgar Allan Poe. तो ये स्टोरी उसमें भी इंक्लूडेड थी। Genre short story, detective fiction. अभी डिटेक्टिव फिक्शन क्या होता है? Detective fiction is a genre of fiction that involves solving a mystery और crime, often through the efforts of a detective. Detective fiction ऐसा फिक्शन होता है जिसमें किसी भी क्राइम को या किसी मिस्ट्री को सॉल्व किया जाता है किसी भी डिटेक्टिव पर्सन की हेल्प लेकर, ठीक है। तो Edgar Allan Poe को डिटेक्टिव फिक्शन का फादर माना जाता है। Edgar Allan Poe की एक शॉर्ट स्टोरी जिसका टाइटल था the murders in the Rue Morgue और 1841 में पब्लिश हुई। इसे डिटेक्टिव फिक्शन की सबसे पहली शॉर्ट स्टोरी कहा जाता है। अब हम इस स्टोरी की थीम्स देख लेते हैं। तो इसकी इंपॉर्टेंट थीम्स हैं cunning and cleverness, lies and deceit, versions of reality, power, rules and order, poetry versus mathematics. Poetry यहाँ पे क्रिएटिविटी को शो करती है और मैथमेटिक्स लॉजिक को। The importance of seeing the big picture. तो इन थीम्स की समझ आपको स्टोरी की समरी पढ़ने के बाद ही आएगी। तो चलिए पहले कैरेक्टर्स डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला कैरेक्टर है सी ऑगस्ट ड्यूपिन का। ये प्रोटेगोनिस्ट है और फेमस पेरिसियन डिटेक्टिव है। पेरिसियन कहते हैं ऐसे आदमी को जो पेरिस में रहता हो, यानी फ्रेंच हो। सेकेंड कैरेक्टर है अननेम्ड नरेटर का। ये हमें पूरी स्टोरी बताता है, हमें इसका नेम नहीं पता, इसको हम सिर्फ नरेटर ही बोलेंगे, तो पूरी स्टोरी में हम इसको नरेटर ही कहेंगे। An admirer of Dupin who accompanies him during his visit with Monsieur G. ये ड्यूपिन का फ्रेंड है, उसके साथ ही होता है और जब वो मॉन्सियर जी से मिलने गया था तो उस टाइम पे भी ये नरेटर ड्यूपिन के साथ ही था।
नेक्स्ट कैरेक्टर है मसेयर जी। ये पढ़ने में आपको मॉन्सियर लग रहा है, लेकिन एक्चुअली में फ्रेंच में ये मिस्टर को कहते हैं। तो ये शख्स कौन है? The prefect of the Paris police who asked for Dupin's help in finding the purloined letter. ये पेरिस पुलिस का प्रीफेक्ट है और ये ड्यूपिन से हेल्प मांगता है कि purloined Letter, वो जो लेटर गुम हुआ हुआ है, उसको ढूंढने में उसकी हेल्प करे। He is diligent and thorough but has uncreative approach to crime solving. अब ये बहुत ज्यादा हार्ड वर्किंग है, दिल लगा के काम करता है, लेकिन इसके अंदर वो इंटेलिजेंस, वो एबिलिटी नहीं है जिससे ये क्राइम्स को सॉल्व कर सके, मिस्ट्रीज को सॉल्व कर सके। और अब हम पूरी स्टोरी में इसे मसीयर जी नहीं कहेंगे, बल्कि हम इसे प्रीफेक्ट बोलेंगे, तो आपने समझ जाना है कि हम किसकी बात कर रहे हैं। मिनिस्टर डी ये बहुत कनिंग और क्रिमिनल है, इसने ही लेटर चोरी किया है और ये पोइट भी है, मैथमेटिशियन भी है। पोइट यानी बहुत ज्यादा ये क्रिएटिव भी है और मैथमेटिशियन मतलब चीजों को लॉजिकली सोचता है। इसके बाद लास्ट कैरेक्टर है रॉयल लेडी द क्वीन, और क्वीन ही उस लेटर की ऑनर होती है। इसके घर में से मिनिस्टर डी उस लेटर को चोरी करके ले जाता है। अब हम इस शॉर्ट स्टोरी की समरी देखते हैं। तो स्टोरी का स्टार्ट होता है पेरिस के एक छोटे से रूम में। यहाँ पे नरेटर अपने फ्रेंड ड्यूपिन के साथ बैठा हुआ है। शाम के टाइम में पुलिस का प्रीफेक्ट ड्यूपिन से मिलने के लिए उसके अपार्टमेंट में आता है। अब वो उसे अंदर इनवाइट कर लेते हैं, यानी घर के अंदर बुला लेते हैं। ड्यूपिन लाइट ऑन करता है और जब प्रीफेक्ट उसे बताता है कि वो ऑफिशियली उससे मिलना चाह रहा है, यानी एक केस को सॉल्व करने में उसे ड्यूपिन की हेल्प चाहिए, तो उस टाइम ड्यूपिन एक अजीब सा काम करता है, वो लाइट को बुझा देता है, लाइट बंद कर देता है, क्योंकि उसका ये मानना है कि जब डार्कनेस होती है, जब अंधेरा होता है, तो उस टाइम इंसान का माइंड ज्यादा लॉजिकली और ज्यादा अच्छे से सोचता है। और ये बड़ी फनी सी बात है। प्रीफेक्ट अब ड्यूपिन को बताता है कि रॉयल हाउस से, रॉयल अपार्टमेंट से क्वीन का लेटर चोरी हो गया है और लेटर चोरी किसने किया है? मिनिस्टर डी ने, यानी उन्हें चोरी करने वाले का भी पता है, लेकिन जिसने चोरी किया है अब उसके पास से वो लेटर मिल नहीं रहा। तो हुआ कुछ यूं था कि क्वीन अपने अपार्टमेंट में, अपने रूम में बैठी हुई थी, क्वीन लेटर पढ़ रही थी। उसी टाइम पे मिनिस्टर डी आया, तो मिनिस्टर डी को देखकर क्वीन ने उस लेटर को साइड टेबल पर रख दिया और इस तरीके से पोज किया कि जैसे उस लेटर में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उस लेटर में बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है और वो इंफॉर्मेशन ऐसी है कि अगर वो लीक हो गई तो उससे बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। मिनिस्टर डी चालाकी से उस लेटर को ओपन करके पढ़ लेता है कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ है। फिर वो एक फेक लेटर लिख कर लेकर आता है और वो जो ओरिजिनल लेटर, वो जो क्वीन का लेटर पड़ा हुआ था, उसको रिप्लेस कर देता है, यानी जो वो लेटर खुद लिख के लाया है वो क्वीन के घर रख देता है और जो ओरिजिनल लेटर है वो उठा के ले जाता है। और उसके बाद से वो क्वीन को ब्लैकमेल कर रहा है।
ड्यूपिन प्रीफेक्ट की दो बातों के साथ एग्री करता है। एक तो ये है कि लेटर को अभी तक पब्लिक नहीं किया गया, क्योंकि अगर पब्लिक कर दिया गया होता तो उसके जो रिजल्ट्स निकलना थे या जिन लोगों की उसमें इंफॉर्मेशन थी वो सब लोगों को पता चल जानी थी। इसलिए एक बात तो क्लियर है कि वो लेटर अभी तक पब्लिक नहीं किया गया। दूसरी बात यह है कि वो लेटर यकीनन मिनिस्टर के अपने घर के अंदर है, उसके अपार्टमेंट में है, क्योंकि वो लेटर जितना इम्पोर्टेंट है और जिस तरह से मिनिस्टर ब्लैकमेल करता है कि वो किसी भी टाइम उस लेटर को शो कर सकता है, तो ये चीज बताती है कि लेटर उसके बहुत पास है, बहुत करीब है, तो it means कि लेटर उसके घर में ही है। प्रीफेक्ट ये भी बताता है कि पुलिस मिनिस्टर डी के घर में बहुत दफा बहुत अच्छे से हर एक एक चीज को चेक कर चुकी है, लेकिन उसके घर में कुछ भी नहीं मिला। इवन बुक के एक एक पेज को और हर चीज को माइक्रोस्कोप के साथ उन्होंने देखा है, लेकिन फिर भी उन्हें मिनिस्टर के घर से वो लेटर नहीं मिला। अब ड्यूपिन अगेन यही सजेस्ट करता है, प्रीफेक्ट को कहता है कि दोबारा से मिनिस्टर डी के घर की अच्छे से तलाशी लो। वन मंथ गुजर जाता है। वन मंथ के बाद अगेन प्रीफेक्ट ड्यूपिन के घर विजिट करता है और विजिट में बताता है कि रिवॉर्ड भी और ज्यादा बढ़ गया है, मतलब ये कि क्वीन ने रिवॉर्ड रखा हुआ है कि जो कोई भी लेटर लेके आएगा उसे रिवॉर्ड मिलेगा। तो अब प्रीफेक्ट बताता है कि रिवॉर्ड को और ज्यादा बढ़ा दिया है क्वीन ने, लेकिन इसके बावजूद भी उसे वो लेटर नहीं मिला। प्रीफेक्ट अब उसे ढूंढ ढूंढ के थक गया है और वो तंग आके कहता है कि अब जो कोई भी उस लेटर को मुझे ढूंढ के देगा, यानी ये प्रीफेक्ट कह रहा है कि जो कोई भी मुझे लेटर को ढूंढ के देगा मैं उसे इनाम दूंगा, मैं उसे फिफ्टी थाउजेंड फ्रांक्स गिफ्ट करूंगा, प्राइज दूंगा। इस पर ड्यूपिन कहता है कि तुम वाकई ही फिफ्टी थाउजेंड दोगे तो तुम ऐसे करो, एक चेक लिख दो। उस पर फौरन से प्रीफेक्ट उसे चेक लिख कर देता है। जैसे ही वो चेक लिख कर देता है, ड्यूपिन लेटर निकाल के प्रीफेक्ट के हैंड ओवर कर देता है। यानी वही लेटर जिसको प्रीफेक्ट इतने टाइम से ढूंढ रहा था, वो लेटर ड्यूपिन ने उसे दे दिया। कैसे? ये हमें ड्यूपिन खुद बताता है कि उसे लेटर कहाँ से और कैसे मिला, लेकिन प्रीफेक्ट उसी टाइम वो लेटर लेकर खुशी से वहां से भाग जाता है ताकि वो क्वीन को दे और अपना रिवॉर्ड ले। ड्यूपिन अपने रेटर को बताता है कि पुलिस अपने वही ट्रेडिशनल मेथड्स ही यूज करती है और कभी भी ये क्रिमिनल के माइंड को पढ़कर नहीं चलती। अगर ये क्रिमिनल के माइंड को पढ़ें, उसकी साइकोलॉजी को पढ़ें, तो इन्हें बहुत जल्द अपना केस सॉल्व करने में हेल्प मिल सकती है। तो नरेटर कहता है कि उसके माइंड में वो बचपन में वो स्कूल बॉय याद आया जो कि उसकी क्लास में होता था और वो मार्बल्स को छुपा कर ऑड एंड इवन की गेम खेलता होता था। मतलब जैसे अक्सर हमने भी अपने स्कूल में ये गेम्स खेली हुई थी कि किसी भी हाथ में कोई चीज छुपा लो और उसके बाद दूसरे को कहो कि गेस करे कि किस हाथ में है वो चीज।
और जिस हाथ में चीज होती थी उसे हम इस तरह प्रिटेंड करते थे कि जैसे इसमें कुछ नहीं है, उससे ऑपोजिट जो दूसरा हाथ होता था उसको हम इस तरह शो करते थे कि जैसे मार्बल इसी में ही है, और इससे जो हमारा, अ, सामने वाला होता था, जो गेस करने वाला होता था, वो हमारी बात में, हमारी चालाकी में फंस जाता होता था। तो यहाँ पे भी ड्यूपिन ने इसी बात को सोचकर इस केस को सॉल्व किया। पुलिस ये समझती थी कि लेटर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिकली सेंसिटिव है, तो मिनिस्टर डी ने उसे कहीं बहुत गहरी जगह छुपा कर रखा होगा। लेकिन ड्यूपिन का मानना कुछ और था। ड्यूपिन का कहना था कि मिनिस्टर ने उस लेटर को किसी आम सी जगह पर कहीं सामने ही रखा हुआ है। ड्यूपिन मिनिस्टर के घर जाता है, अपनी आंखों पर ग्रीन कलर के ग्लासेस लगा लेता है ताकि वो रूम में इजीली इधर उधर देख सके और मिनिस्टर को पता ना चल सके। अब रूम में बैठ के इसने हर एक एक चीज को गौर से, ध्यान से देखा और इसने क्या देखा कि मेंटल पीस के पास, मेंटल पीस कहते हैं जो जहां पे आग जलाते हैं उसके ऊपर जो जगह बनी होती है, मेंटल पीस के करीब ही एक बहुत चीप कार्ड रैक है जिसमें बहुत गंदा और आधा फटा हुआ एक लेटर भी पड़ा हुआ है। वो लेटर भी उसे दूर से ही नजर आ रहा था। ड्यूपिन फौरन समझ गया कि यही वो मिसिंग लेटर है, ये वही स्टोलन लेटर है, क्योंकि उसकी जो अंदर वाली साइड थी वो बाहर की हुई थी और उसके अलावा उसको दोबारा से एड्रेस लिख के सील किया हुआ था और उसको डैमेज भी किया हुआ था ताकि कोई गेस ना कर सके, कोई यही समझे कि ये तो बहुत कोई पुराना सा, इररेलेवेंट सा, बहुत कॉमन सा लेटर है। ड्यूपिन एक गेम खेलता है, ये अपना स्नफ बॉक्स वहीं पे टेबल पर भूल आता है, जान के छोड़कर आता है ताकि नेक्स्ट डे वो वापस आ सके। अब अगले दिन ये दोबारा से वो स्नफ बॉक्स वापस लेने के लिए मिनिस्टर के घर जाता है। अब सेकेंड विजिट पर ये एक चीज प्लान करता है, वो ये कि जब ये मिनिस्टर के घर जाके बैठ जाता है, थोड़ा सा टाइम गुजरता है तो उसके बाद स्ट्रीट में, गली में एक गोली चलने की आवाज आती है। अब इस पर मिनिस्टर का ध्यान जो है वो बाहर गोली की तरफ हो जाता है, वो उठकर बाहर देखने लगता है और उसी टाइम पे ड्यूपिन अपना काम कर जाता है। ड्यूपिन उस ओरिजिनल लेटर को उठाकर एक और फेक लेटर जो ड्यूपिन खुद अपने घर से लिख कर लेकर आया था वो उस लेटर की जगह पर रख देता है और फिर वहां से चला जाता है। ड्यूपिन चाहता तो वो उस लेटर को ओपनली वहां से उठा सकता था, लेकिन मिनिस्टर के डर की वजह से उसने ऐसा नहीं किया, क्योंकि मिनिस्टर तो बड़ा आदमी है और ड्यूपिन के इस काम पर वो उसे मार भी सकता था। ड्यूपिन क्वीन का सपोर्टर है और उसका मिनिस्टर के साथ एक ग्रज भी चल रहा है। मिनिस्टर ने एक दफा उसके साथ कुछ बुरा किया होता है जिसकी वजह से ड्यूपिन मिनिस्टर के अगेंस्ट होता है और क्वीन की फेवर में होता है। और ड्यूपिन अगर चाहता तो वो मिनिस्टर की इंसल्ट करने के लिए उस लेटर को ब्लैंक छोड़ देता, लेकिन ड्यूपिन ने उस लेटर को ब्लैंक नहीं छोड़ा बल्कि उसके अंदर एक कोटेशन लिखी। अब वो कोटेशन क्या है? If such a sinister design is not worthy of Atreus, it is worthy of theists. यहाँ पे ये हिस्ट्री के रेफरेंसेस यूज किए हैं।
और इनका मीनिंग ये बनता है कि इस तरह के जो सिनिस्टर प्लान्स हैं, मतलब जो कनिंग और बहुत गंदे और घटिया प्लान्स हैं, ये मिनिस्टर डी ही कर सकता है, क्योंकि ये क्वीन जो है वो बहुत ज्यादा वर्दी है, बहुत ज्यादा रिस्पेक्टेबल है। ये काम, इस तरह के प्लान्स जो हैं क्वीन कभी नहीं कर सकती। तो इस तरह से ये मिस्ट्री सॉल्व हो जाती है, केस खत्म हो जाता है और स्टोलन लेटर क्वीन को वापस मिल जाता है और यहाँ पे स्टोरी खत्म हो जाती है। अब हम इस स्टोरी का एनालिसिस कर लेते हैं। तो अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें, ये स्टोरी हमें नरेटर के थ्रू बताई हुई है, वही नरेटर जो ड्यूपिन का फेलो होता है। इस शॉर्ट स्टोरी की कैरेक्टराइजेशन बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। यहाँ पे ड्यूपिन का कैरेक्टर बहुत एनालिटिकल माइंड रखता है, बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है और जो दूसरी तरफ मिनिस्टर डी है वो उसी लेवल का कनिंग है। ड्यूपिन अपनी क्लेवरनेस से मिनिस्टर डी की कनिंगनेस को कंट्रोल कर लेता है। अगर हम इस शॉर्ट स्टोरी में सिंबलिज्म की बात करें तो यहाँ पे लेटर एक बहुत इंपॉर्टेंट सिंबल है, क्योंकि लेटर सीक्रेसी और पावर दोनों को रिप्रेजेंट करता है। पो ने इस शॉर्ट स्टोरी में कुछ लिटरेरी डिवाइसेस भी यूज की हैं, आयरनी का यूज किया है, उसके अलावा सस्पेंस का। इस शॉर्ट स्टोरी की थीम्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो आई होप इस सब की आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी आपने जरूर करना है। Thank you for watching.